पता ना होने की वज़े से एक आदमी गैंग्स्टर की इंसल्ट कर देता है अब गैंग्स्टर बदला लेने के लिए उसकी वाइफ की करीवाने की कोशिश करता है उसने उसे भी फसाने का प्लान बनाया था हेलो फ्रेंट्स इसी प्रिवेस थीम पर वेस्ट रिप्ली इस गे में 2000 की एक थ्रिलर हॉलिवड मूवी आज में आपको एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इस मूवी की सिच्वेशन थ्रिल से भरी हुई है तो अंदग इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको एक वीडियो अच लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मैन गैरेक्टर टॉम रिपली को देखते हैं यह चोरी करना और इस तरीके की बहुत सारी इल्लिगल चीजे करता है आज वो अपने फ्रेंड रिवस के साथ था इन्होंने पेंटिंग की चोरी की है और इसी की डील करने के लिए उद जा रहा था जिस आदमी के साथ टॉम डील करने वाला था वो बहुत ही क्लासी था और वो रियूस को वहाँ पर लेकर नहीं जा सकता रियूस ने खुद कॉल करकर पेंटिंग की डील कर ली थी अब टॉम जाकर बायर से मिलता है इनिशली बायर बहुत ही कम पैसे देने वाला था टॉम ने अल्रेडी रिसर्च किया था और इसके लिए बहुत सरे पैसे मांगता है बायर कोई बात अच्छी नहीं लगती है वो जबरदस्ती टॉम से पेंटिंग लेने वाला था पर टॉम ने उसके आदमी को मार डाला पेंटिंग के साथ पैसे भी लेकर वहाँ से चला जाता है ये वैसे उसने रियूस को दे दिये पेंटिंग सेल करकर बहुत सरे पैसे अपने आप के लिए रख लेता है अब मूवी में तीन साल बीच चुके है अब टॉम इटली में रहता है और अपनी वाइफ के साथ बहुत खुश है पेंटिंग सेल करने से उसे जो भी पैसे मिले थे इससे उसने एक बड़ा मैंशन खरीत लिया है आज अपनी वाइफ के लिए एक पियानो बाई कर रहा था जब वो घर पर वापस आय रहा था तो अपने एक नेबर से मिलता है नेबर का नाम में जॉनाथन जॉनाथन ने उसे कहा कि कुछ फ्रेंज के साथ मेरे घर पर आज पार्टी है अगर तुम जाओ तो तुम भी आज सकते हो टॉम ने इसके लिए उसे हा कहा वो जब पार्टी पर बहुशता है तो जॉनाथन की वाइफ सारा से मिलता है जो बहुत ही ब्यूटिफूल थी इन दोनों ने बाते की और इसके बाद वो जॉनाथन के पास आया जॉनाथन को पता नहीं था कि टॉम इसी रूम में है और उसके खिलाव वो कुछ भी बोलने लग जाता है कहता है टॉम ने जो घर बाय किया इसके उसने पूरी वाट लगा दिया उसे अर्गिटेक्चर के बारे में कुछ भी पता नहीं है बाद में टॉम रियलाइस करता है कि टॉम ही पए रही टॉम भी बहुत ज़ादा गुसा हो गया था इन दोनों में फाइट होई जाती तभी सारा भाँ पर आगे और सारी चीज़े शान्त हो जाती है टॉम गुसे में घर पर आया और तीन साल बात उसके घर पर रियूस आया हुआ था टॉम कहता है कि मुझे जल्दी बताओ कि तुम्हें काम क्या है वरना तुम्हारी बोड़ी कटर में मिलेगी रियूस कहता है वो पेंटिंग सेल करकर तुम्हें बहुत प्रॉफिट मिला था आज मैं एक ट्रबल में हूँ तो तुम्हें मुझे हेल्प करनी पड़ेगी रियूज ने तीन सालों में बहुत सारे कसिनो और बार लिये थे पर अचानक से एक आदमी उसे कॉंपेडिशन के लिए आया हुआ है वो आदमी उसके बार में अंडरेज लड़कियों को भी डांस करवाता है रियूज आता था कि टॉम जाकर उस आतमी को मार दे क्योंकि अगर खुद उसने ऐसा किया तो सारा शक उस पर ही जाएगा आउटसाइडर का काम किसी को भी समझ मिनी आएगा टॉम इस बात को सिरेसली लेता नहीं रात में जब वो अपनी वाइफ के साथ था तो उसके वाइफ पुछती है कि पार्टी केसे थी है टॉम कहता है कि बहुत ही घटिया थी उसके वाइफ ने कहा कि जॉनातन को कैंसर है शायद उसी वज़े से उसका मूड खराब होगा इस बात पर टॉम ज़रा सोच लेता है अगली दिन वो जॉनातन पर नज़र रख रहा था उसने फिर रियूस को कॉल लगा उसने गा कि अगर तुम किसी न्यू आदमी को लाओ तो वो भी ये काम कर सकता है रियूस को किसी न्यू आदमी को काम देना है सही नहीं लग रहा था पर टॉम ने जॉनातन के बारे में रियूस को बदा दिया टॉम को बदा था कि जॉनातन के पास ज़्यादा पैसे नहीं है मजबूरी में काम वो करेगा पर इसमें वो फच सकता है इसी तरीके से उससे बदला लेना चाहता था रियूज ने फिर जॉनतन को कॉल किया एक जगा पर मिलने के लिए बुला है कहा कि तुम्हें इस काम के लिए बहुत सारे पैसे मिलेंगे जाते वक्त जॉनतन की वाइफ सारा जहाँ पर काम करती है जॉनतन ने वहाँ की सारी चीजी देखी उसकी वाइफ सारा को उसका बॉस हरास करता था पैसो के लिए सारा को एक काम करना पड़ता है यह जॉनतन को अच्छा नहीं लगता वो फिर होटेल आकर रियूज से मिला रियूज उसे कहता है कि मैं तुम्हें 50,000 डॉलर्स दोंगा पर तुम्हें एक आदमी को मारना पड़ेगा जॉनतन इस बात से बहुत डर गया यह काम वो कैसे कर सकता है रियूज ने उसे समझाया कि वैसे भी तुम कैंसर से मरने वाले हो तो एक काम तुम कर ही सकते हो अपनी फैमिली के लिए तुम्हें कुछ पैसे छोड़ कर जाने चाहिए जॉनतन के जाने के बाद रियूज ने टॉम को कॉल लगा कहा कि वो काम नहीं करने वाला टॉम कहता है मेरी तरफ से मैं 50,000 डॉलर्स दोंगा तुम उसे फिर से डिल देना जॉनतन अपनी वाइफ के जॉब के बारे में सोचता है वो नहीं चाहता था कि उसकी वाइफ फिर से वहाँ पर काम करे अगली दिन रियूज फिर से जॉनतन से मिलने के लिए आया उसे कहता है अब मैं तुम्हें एक लाग डॉलर्स दोंगा इस बात पर जॉनतन सोचने लग गया था उसका काम खतम हो जाने के बाद जब वो घर पर जा रहा था तो टॉम उसे लिवट देता है टॉम उसे कहता है तुम्हारी फैमिली बहुत ही ब्यूटिफुल है अगर मैं तुम्हारी जगाबर होता तो उनके लिए कुछ भी करता जॉनतन ने एक काम करने का आप डिसाइड कर लिया था वो एक काम करने के लिए चला कया तो रात में टॉम सेरा के पास आता है लिए कि जॉनतन जहाबर काम करने के लिए गया हुआ था वहाबर रियूज उसे सब कुछ प्लान बताता है सेरा के हाँ से टॉम जब घर पर आता है तो उसकी वाइफ उससे बुछती है इसके बाद रियूज जॉनतन को उसका टार्गेट दिखा देता है कहता है कि आदमी हमेशा प्लानेटोरियम जाता रहता है तब वहाँ पर उसके साथ कोई भी बॉडिगार्ट होते नहीं है जॉनतन ने उस आदमी का पीछा किया और जब उसके पास कोई भी नहीं था तो गन पर साइलेंसर लगा कर उसे मार डालता है अपना काम करकर वो वापस आ गया घर आकर उसने सारे पैसे सिंग की नीचे छुपा दिया कुछ पैसे अपनी वाइफ को दिखाता है और कहता है कि वहाँ पर मेडिकल रिसर्च चल रहा था मैंने खुद पर टेस्ट की तो इसके पैसे मुझे मिल रहा है उसने उसे बहुत मिस किया था तो आज राते दोनों इंटिमेट हो जाते है अगली दिन रियूज ने जॉनाथन को फिर से मिलने के लिए बुला लिया उससे कहता है और एक आदमी को तुम्हें मारना पड़ेगा जॉनाथन फर्स टाइम से ही डरा हुआ था अब वो फिर से एक काम नहीं करना चाहता रियूज उससे कहता है कि तुम्हें क्या लगा था तुम्हें एक आदमी को मारो के और अपनी लाइफ को कंटिनू करोगे उस आदमी के पीछे बहुत सारे लोग है वो तुम्हारी फैमिली को जिन्दा नहीं छोड़ेंगे अगर तुम्हें इससे बचना है तो और एक आदमी को मारना पड़ेगा वो जिस आदमी को मारने के लिए कह रहा था वो डेड़ आदमी का दुश्मन है सब को लगेगा कि ये गैंग वार था और उस वर कोई भी शक नहीं करेगा इस नेक्स टारगेट के बारे में रियूज ने आकर टॉम से बात किये टॉम उसे कहता है कि जोनाथन को तुम्हें एक ही काम देना था ये सेकंड काम उसे अच्छा नहीं लगता वो रियूज को जोड़ देने के लिए कह रहा था पर वो मानता नहीं अगली दिन आकर रियूज ने फिर से जोनाथन को धमकाया कि अगर तुम्हें काम नहीं करते तुम्हारी पूरी फैमिली को मार दिया जाएगा अब मजबूरी में काम करने के लिए जोनाथन रीडी था उसके नेक्स टारगेट को उसे ट्रेन में मारना पड़ेगा कहीं जोनाथन उसे हेल्प करता है और टॉम ने उस टारगेट को मार दिया उस टारगेट के पीछे बेज़े उसके बॉडिगार्ड भी थे उसे भी हो मार डालते है टॉम की हेल्प करने के लिए जोनाथन को भी एक आदमी को गोली मारनी पड़ी थी इन सब चीजों से बहुत ही डिस्टब हो गया जब यहां से बाहर निकले तो जोनाथन रोने लग जाता है कहता है कि प्लीज इन सब से मुझे बाहर निकालो तुमने इस सब मेरे साथ क्यों किया टॉम कहता है कि तुमने मेरी इंसर्ट की थी और तुम ये सब काम कर सकते थे अब तुम्हें बुरा लग रहा है पर टाइम के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा जॉनतन इस काम के पैसे लेकर फिर से घर पर आया उसकी वाइफ को अब शक चला गया था वो गहती कि ऐसा कैसा रिसर्च है जिसके तुम्हें इतने सारे पैसे मिल रहे है जॉनतन उसे जुट बोलता है पर वो मानती नहीं जॉनतन ने कहा कि मैं सिर्फ तुम्हारे ले कुछ पैसे छोड़ कर जाना चाहता हूं वो इसके बारे में उसे ज़्यादा कुछ बात नहीं करता अगली दिन टॉम्हें और जॉनतन मिले जॉनतन वरीड था कि उसके फैमिली के पीछे कोई आये ना टॉम्हेता है कि अगर कुछ प्रालम हुआ तो वो लोग मेरे पीचाएंगे तो वे वरी करने की ज़रूत नहीं है नेकसिन में हम देखते है कि गैंग को पता चल गया था इस सब की पीछे रिउस है उसे मारने के लिए उसके घर पर आये हुए थे पर वो जल्दी से वहाँ से भाग गया वो टॉम को कॉल करता है और उसे हेल्प मांगता है पर अब टॉम उसे कोई भी हेल्प नहीं करने वाला था टॉम को पता चल गया कि अब कोई ना कोई तो कॉम्प्लिकेशन होने वाली है उसने अपनी वाइफ से कहा कि मेरे यहाँ कुछ महमान आने वाले है तुम कुछ दिनों के लिए कही और रहने के लिए चली जाओ टॉम के वाइब को उसके सारी चीज़ों के बारे में पता होता था तो ये बात भी हो समझ गई टॉम फिर जॉनातन के पास आया और उसे सारी सिचुशन समझा देता है तो इसने कहा कि आज रात मुझे हेल्प करने के लिए मेरे घर पर आना जॉनातन फिर से अपनी वाइब से जूट बोलकर टॉम के पास आ जाता है उन्होंने फिर पूरे घर में ट्रैप्स बिचा दिया थे गंस वेकर अलेकर गैंग के लिए और रेडी थे जॉनातन को लग रहा था कि शायद आज रातों नहीं बचेगा सेरा बहुत ही वरीड होगे वो टॉम को कॉल लगा कर पूछती है कि जॉनातन तुमारे पास है पर टॉम उसे कुछ भी बताता नहीं अब सुबह होगे और फिर गैंग के आदमी यहाँ पर पहुच जाते है इनके घर के ट्राइब में एक आदमी फस गया था जॉनातन बाहर जाकर आदमी को देखने की कोशिश करता है एक आदमी जॉनातन को मारने वाला था पर पीचे से टॉम आकर उसे ही मार डालता है एक आदमी को इन्होंने जिन्दा पकड़ लिया था टॉम उसे गयता है अपने बॉस को कॉल करो कहो कुछ जिन आदमी को तुम ढूंड रहे थे वो यहाँ पर थे ही नहीं यह कॉल सक्सेस्फुल हुआ और अब गैंग इनके पीचे नहीं लगेगा इस लास्ट आदमी को भी मार देते है तबी सेरा जॉनतन को ढूंटे रूंटे टॉम की हाँ पर आ गई थे जॉनतन को उस आदमी को मारते हैं सेरा ने देख लिया वो गुस्य में यहाँ से चली ग जाते हैं इस गैंग की कार की ट्रंग में उन्होंने देखा तो रिवस की बॉड़ी पड़ी हुई थी गैंग ने उसे भी मार दिया था अब उनकी कार रिवर के बास लेकर जाकर उसे वह आग लगा देते हैं अब यह दोनों सेफ थे जॉनतन के पास बहुत सारे पैसे आ च टॉम वहाँ पर पोच्छ कर सब लोग को मार देता है इस गन फाइट में टॉम को गोली लगने वाली थी तो जॉनतन उसके सामने आ गया यही पर उसकी डेथ हो जाती है पर मरते वक्त उसके फेस पर स्माइल थी कैंसर की वज़े से अगर उसकी डेथ होती तो बहुत ही स्ल में जाता है इसकी वाइब उसके लिए बहुत ही वरीड थी पर टॉम को देकर उसे भी अच्छा लगता है और यही बने मुवी एंड हो जाती है अगर आपको एक्स्प्रेंशन अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा वह सारी मुवीज लेकर रहता है तो प् इनिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूर के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया